वूम गंगणब मिशकार दोस्तों, मैं विश्यू आपका अपने इस चानल में फिसे बहुत-बहुत स्वागत करते हैं आज है शनिवार, शनिदेव का दू, यानि नयाय का दे, यानि हमारे कर्मों के फल का दू आपने हमेशा शनिदेव के बारे में क्या सुनाएं? मैं आपके लिए कैसी सर्विस लाई हूँ जिसे आप इस भ्रहम से बाहर आएंगे जोतिर संबंदी भाषा के अनुसार शनिदेव का साशक है इस क्रह की भूमिका किसी के भी जीवन में बहुत एहम होती है इस क्रह की महादशा किसी भी व्यक्ति की दशा बदल देता है राजा को रंख या रंग को राजा बना देती है यहां तक की राजा को भी भीक मांगनी की नौबत आ जाती है और इसी दशा के चलते हुए कई बारतों हमने किसी बिखारी को भी राच करते हुए दिखा है शनी का नंबर होता है आठ हमारे देश के प्रधान मंत्री का भी नंबर है आठ यहां तक कि मुंबई के अंदर जो हमले होए थे वो भी होए थे 26 तारीक को यानि की आठ गुजरात में जो भुचाल आया था वो भी आया था 26 तारीक को यानि की आठ हमेशा आपको शनी के बारे में भटकाया गया है गुम्राग किया गया है मगर आज मैं एक ऐसी सर्विस लेकर आई हूँ जो आपके दिल में या आपके मनों में जो इसके लिए डर है वो खतम हो जाएगा आईये चानते हैं क्या है ये सर्विस और क्या होंगे आपके इसके फाइदे जब भी आप परिशानी में होते हैं या आपके घर में कोई बिमारी आती है या कोई आक्सिडेंट होते हैं या कोई भी गलत चीज होती है. सबसे पहले हम जब किसी को कुंदी दिखाते हैं, वो आपको कहते हैं कि आपकी शनी की दशा खराब चल रही है. हर किसी से आपको यही सुनने को मिलता है. शनी खराब, राहु खराब. क्या आक्चल में वो खराब होता है या नहीं? क्या आपने ये जानने की कोशिश की है कभी? सिर्फ आपको एक बहाना मिल जाता है कि शनी की दशा खराब है, साड़े सती चल रही है, धाया चल रहा है, धाय साल बाद या साथ साल बाद वो ठीक हो जाएगा, और कहीं बार साथ साल भी बीच जाते हैं और कुछ भी ठीक नहीं होता है, अब आपको मैं यह बताऊंगी कि क्यों कि आपको के से फायदा देंगे हर शनीवार में आऊंगी इस ही चैनल पर, आपके घर में कोई भी परेशानी है, चाहे हो वह बिमारी से रिलेटर, कर्ण से रिलेटर, कोट के से रिलेटर। या किसी भी शत्रु से रिलेटर, आप कमेंड कीजिए हमारे इस चैनल पर जिसमें आपको यह बताया जाएगा, कि आपकी क्या सही में खचाने की दुशा खराब चल रही है, या फिर किसी और ग्रह की प्रॉप्मम है, आपको भटकन से बाहर निकालने के लिए ही यह सर्विस लाई चाहिए, हर शरीवार में आऊंगी, कमेंट आप पूरे हफ्ते कर सक करते हैं, कमेंट में डेट ऑफ पर्थ, टाइम, प्लेस ऑफ पर्थ, जरूर क्लियर क्लियर डालिएगा, कोई परिशानी होगी तो केवल बही मेसेज कीज़ कीज़ेगा, फ्यूचर संबंधी या प्रेम संबंधी संबध से आए, इसमें नहीं डालनी है, सिर्फ परिशानी का ही इस वीडियो में जवाब दिया जाएगा, तो दोस्तों कमेंट कीजिए और शेर कीजिए, किसी जरुरत मन के पाथ भीजिए, किसी के घर से परिशानिया ना जा रही हो, तो हम कोशिश करके आपको हल जरूर बताएंगे, ये सर्विस बिल्कुर फ्री दी जा रही है हम तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मैं आपसे अलविदा लेते हूँ, अगले शनिवाद जरूर आपसे मिलूंगी, तब तक के लिए आपका धन्यवाद, खुश रही है